झारखंड के क्षेत्रीय राजवंशों में khadagdiha राज्य भी प्रमुख है। इस राज्य की स्थापना पंद्रहवीं सदी में हुई थी। तो दोस्तों, झारखंड में बहुत सारे क्षेत्रीय राजवंश हुए, तो इसी क्षेत्रीय राजवंशों में से एक khadagdiha राज्य भी प्रमुख है और इस राज्य की स्थापना जो हुई थी वह पंद्रहवीं सदी में हुई थी। यह राज्य रामगढ़ राज्य के उत्तर पूर्व में स्थित था। तो दोस्तों, यह जो khadagdiha राज्य था वह रामगढ़ राज्य के उत्तर पूर्व में स्थित था। मैंने आप लोगों को रामगढ़ राज्य के बारे में पिछली वीडियोस में बता चुका हूं, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाकर के रामगढ़ राज्य के बारे में देख सकते हैं। वहाँ भी अच्छी अच्छी जानकारियाँ दी गई हैं जो झारखंड के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जो चैनल में नए आए वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि यहाँ पे ऐसे वीडियो के अपडेट्स नोटिफिकेशंस भी आपको दिए जाते हैं। तो चलिए हम लोग khadagdiha राज्य के बारे में आगे की जो जानकारी है कुछ उसको देखते हैं, हो सकता है यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए। khadagdiha राज्य को हंसराज देव ने स्थापित किया था, जो दक्षिण भारत से यहाँ आया था। तो दोस्तों, khadagdiha राज्य के जो संस्थापक थे उनका नाम है हंसराज देव, तो ये नाम आपको याद रखना है। और ये जो हंसराज देव थे इन्होंने दक्षिण भारत से यहाँ आया था और यहाँ पर शासन किया था। हंसराज देव ने हजारीबाग के शासक को हराकर हजारीबाग के 90 किलोमीटर में फैले क्षेत्र पर अपना अधिकार कर लिया था और इन्होंने जो है हजारीबाग के शासक को उस समय हराया और हराने के बाद भी हजारीबाग के समीप वाले 90 किलोमीटर तक के जो क्षेत्र होता है उस सारे क्षेत्र पर इन्होंने अपना शासन किया था, अपना अधिकार कर लिया था। तो हजारीबाग के शासक को हराया और 90 किलोमीटर में फैले क्षेत्र पर अपना अधिकार कर लिया था इन्होंने, हंसराज देव ने। इस राजवंश के द्वारा उत्तर बिहार में वैवाहिक संबंध स्थापित किए गए थे। दोस्तों, ये जो राजवंश हुआ khadagdiha राज्य के जो राजवंश हुए उन्होंने वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे उत्तर बिहार में, यानी उत्तर बिहार के साथ में इनका वैवाहिक संबंध स्थापित हुआ था या इन्होंने किया था। यह राज्य वर्तमान के संथाल परगना के कुछ हिस्से और दक्षिणी बिहार के कुछ हिस्सों में फैला हुआ था। अगर हम बात करते हैं इसको अभी के समय में, तो अभी के समय में जो है संथाल परगना के कुछ हिस्से और साथ ही साथ में दक्षिणी बिहार के कुछ हिस्से में उस समय का यह khadagdiha राज्य फैला हुआ था। दोस्तों, हंसराज देव के पूर्वज विजयनगर साम्राज्य से जुड़े हुए थे। यहाँ पर इम्पोर्टेंट यह है कि हंसराज देव के जो पूर्वज हुए थे वो विजयनगर साम्राज्य से जुड़े हुए थे और विजयनगर साम्राज्य के बारे में आप लोगों ने इतिहास में, हिस्ट्री में पढ़े ही होंगे। विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना हुई थी वो दक्षिण भारत में हुई थी और इस साम्राज्य की स्थापना जो किए थे उनका नाम है हरिहर और बुक्का। ये दो भाई थे और इन्होंने ही विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। तो हंसराज देव के पूर्वज जो थे वह विजयनगर साम्राज्य से जुड़े हुए थे और यहाँ पर हरिहर और बुक्का जो है दोनों भाई, ये नाम भी इम्पोर्टेंट है, हिस्ट्री में क्वेश्चन यहाँ से भी पूछे जाते हैं। तो आपको ये जानकारी को याद रखना है कि झारखंड के क्षेत्रीय राजवंशों में से khadagdiha राज्य भी प्रमुख था और इसके जो संस्थापक थे उनका नाम था हंसराज देव, जो कि दक्षिण भारत से यहाँ पर आए थे और हंसराज देव के पूर्वज जो थे वह विजयनगर साम्राज्य से जुड़े हुए थे। और ये जो विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक जो थे वो थे हरिहर और बुक्का नामक दो भाई। तो इतनी सारी जानकारी को आपको याद रखना है झारखंड के क्षेत्रीय राजवंशों में झारखंड के इतिहास के बारे में।